मैं Atul Garg, associate professor, government Bangur college Didwana. आज numerical analysis BSc part third में यहाँ चलती है, उसका अध्ययन करते हैं। ये एक नया टॉपिक है जो छोटी क्लासों में नहीं पढ़ाया जाता है और बेसिकली बहुत से जैसे आंशिक अवकल समीकरण के संख्यात्मक हल हैं या कोई डाटा दिए गए हैं, उनका सॉल्यूशन निकालना है, उनके बीच में अंतर्वेशन करना है, बीच के किसी बिंदु पर मान निकालना है जिसे अंतर्वेशन कहते हैं, या जो डाटा दिए गए हैं, आंकड़े दिए गए हैं, उनके बाहर के किसी बिंदु पर मान निकालना है जिसे बहिर्वेशन कहते हैं। तो ऐसी सारी चीजें इसमें अध्ययन की जाती हैं। बड़े बड़े मैथमेटिशियंस जैसे न्यूटन, स्टर्लिंग, बेसल, इन लोगों ने सारा स्टडी करके बहुत से फॉर्मूले बनाए जिससे सारी चीजें समझने में बहुत आसानी रहे, कैलकुलेशन आसान हो जाए। तो फर्स्ट सबसे पहले इसीलिए इसमें जो ऑपरेटर आगे तक अपन काम में लेंगे उन ऑपरेटर के बारे में पढ़ा जाता है। तो बेसिकली ये चार ऑपरेटर हैं Numerical Analysis में। पहला ऑपरेटर कहलाता है आइडेंटिटी ऑपरेटर, जिसे आई से लिखा जाता है, और ये किसी फंक्शन पर जब ऑपरेट करते हैं, इसको लगाते हैं आइडेंटिटी ऑपरेटर को, तो ये फंक्शन की वैल्यू अपरिवर्तित रखता है, उसे बदलने नहीं देता। तो I F x का मान एफ एक्स ही रहता है, अपरिवर्तित रहता है। दूसरा ऑपरेटर कहलाता है शिफ्ट ऑपरेटर। शिफ्ट ऑपरेटर को ई से लिखते हैं, डिनोट करते हैं, और ई जब एफ एक्स पे लगाया जाता है, किसी फलन पे लगाया जाता है, तो इसकी वैल्यू आती है एफ एक्स प्लस एच। एक कदम आगे बढ़ जाता है। एक कदम आगे का भी मीनिंग अपन समझेंगे, कहने में आसान आसान रहता है और समझने में भी आसान रहता है, इसलिए एक कदम आगे बढ़ जाता है। थर्ड ऑपरेटर कहलाता है डेल फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर, जिसे इस तरह से डेल से लिखते हैं, और ये जब एफ एक्स पे डेल ऑपरेटर लगाया जाता है तो इसकी वैल्यू होती है आगे वाले मान में से स्वयं को सब्ट्रैक्ट कर दो। तो एफ एक्स के आगे वाली value f x plus h में से स्वयं को सब्ट्रैक्ट कर दिया गया। जैसे मान लीजिए कुछ डाटा दिए गए, पहले इसे समझ लेते हैं आगे वाला मान क्या है और स्वयं क्या है, इसको समझ लेते हैं। तो जैसे आर्गुमेंट एक्स पर एंट्री एफ एक्स दी गई है, मान लीजिए किसी शहर की जनसंख्या दी गई है 1990 में किसी शहर की जनसंख्या थी 18,000, फिर 2000 में जनसंख्या का देखी गई तो वो 21,000 आई, 2010 में जनगणना उसकी जनसंख्या 23,000 थी और 2020 में मान लीजिए वो 27,000 थी।
तो ये जो डाटा आंकड़े दिए गए हैं, इन आंकड़ों में मान लीजिए बीच में 2005 में जनसंख्या का अनुमान अब लगवाया जाए कि कितनी थी बताइए, तो ये कहलाता है अंतर्वेशन। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट ए कहलाता है आर्गुमेंट में, और इन ये सारे इनके बीच के अंतर समान हैं, 10 हैं, 1990 फिर 2000 फिर 2010 फिर 2020, तो अंतराल का अंतर h यहाँ पर 10 है। तो पहली वैल्यू अब जब a है तो दूसरी वैल्यू हो गई a plus H, जहां h 10 के बराबर है। थर्ड वैल्यू कहलाएगी a plus two h, fourth value होगी a plus three h, a तो 1990 है और 30 ये जुड़ गया तो 2020 हो गई। इनके सामने जो एंट्री है एफ एक्स की वैल्यू फलन की वैल्यू है, ए के सामने फलन की वैल्यू जो 18 है उसको एफ ए से लिखा जाएगा, ए प्लस एच के सामने का मान एफ ए प्लस एच से लिखा जाएगा, ए प्लस टू एच के सामने की entry F A plus two h है और A plus three h point पर एंड आर्गुमेंट पर इस फंक्शन की वैल्यू है F A plus three h. तो ये जो 18 है ये एफ ए है, 21 है ये एफ ए प्लस एच है, 23 को अपन F A plus two h कहेंगे और 27 को F A plus three h कहेंगे। ये बाद में देखेंगे कि ये अंतर्वेशन या बहिर्वेशन कैसे किया जाता है। तो जब अपन ने एफ एक्स पर ऑपरेटर डेल लगाया है तो आगे वाले मान में से स्वयं को सब्ट्रैक्ट कर दिया, तो एफ ए का आगे वाला मान है एफ ए प्लस एच, तो एफ ए प्लस एच में से एफ ए जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो डेल एफ ए कहलाएगा। आगे देखेंगे भी, डिफरेंस टेबल बनाएंगे उसमें बताएंगे और देख लेंगे ठीक तरह से। फिर फोर्थ ऑपरेटर वो है बैकवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर, जिसको उल्टे डेल से लिखते हैं। तो del F x, F x पर जब ये ऑपरेटर लगाया जाएगा तो स्वयं में से पहले वाला मान सब्ट्रैक्ट होगा, ये बैकवर्ड डिफरेंस की परिभाषा है। इसमें जो शिफ्ट ऑपरेटर ऊपर काम में लिया गया है ये एक कदम आगे बढ़ता है, वैल्यू को आगे बढ़ा देता है। तो अगर इनवर्स शिफ्ट ऑपरेटर लगा दें, इसको इनवर्स भी इसका होता है ऑपरेटर, तो ये एक कदम पहले ले जाएगा, तो ये आगे बढ़ जाता है तो पहले चला जाता है। तो बेसिक ऑपरेटर्स यही हैं जो आगे तक पूरी किताब में, बुक में काम में आएंगे, सारे चैप्टर्स में काम में, सारे फॉर्मूले में काम में लिए जाएंगे। इनको समझने के लिए अपन ये देखें कि del F A plus H की वैल्यू अगर निकालते हैं तो देखते हैं क्या आएगी। Del F A plus H में तो आगे वाली वैल्यू में से स्वयं को सब्ट्रैक्ट करो, तो ए प्लस एच की आगे वाली वैल्यू होगी F A plus two h minus F A plus h, उसी को सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ये वैल्यू आ गई del F A plus h की। ऐसे ही शिफ्ट ऑपरेटर मान लीजिए ए प्लस टू एच पे लगाना है, ये ए प्लस टू एच है, इस पर शिफ्ट ऑपरेटर लगाना है तो ये F A plus three h होगी, ये वाली वैल्यू होगी। ऐसे इनवर्स ऑपरेटर लगाना है एफ ए प्लस एच पर तो एक पहले चला जाएगा ये, तो एफ ए प्लस एच पे इनवर्स शिफ्ट ऑपरेटर लगाया तो ये एफ ए पे शिफ्ट हो गया, तो ये एफ ए वैल्यू होगी इसकी।
तो ये ऑपरेटर चार बेसिक ऑपरेटर्स हैं, उनकी वैल्यू अपन इस तरह से कैलकुलेट आसानी से कर लेते हैं। तो इसको बहुत अच्छे तरह से पढ़ सकते हैं, जिससे आगे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसको और समझने के लिए एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल से समझ लेते हैं इसे और भी। जैसे log x पर फंक्शन दे रखा है, log x f x की जगह log x दे रखा है, इस पर अग्रांतर लगाना है, तो ये हो गया log x plus h, आगे वाली वैल्यू में से log x subtract कर दिया। अब log a minus log b बराबर log a over b, तो ये आ गया log one plus h by x, ये वैल्यू आ गई अग्रांतर की। ऐसे ही एक और क्वेश्चन लेते हैं, Del square sine a x plus b पर दो बार अपने को फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर लगाना है, तो अपन इस स्क्वायर को अपन दो में तोड़ लेते हैं, तो sine a x plus b पर एक बार अपन लगाते हैं फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर, बाद में दोबारा लगा देंगे। तो इसकी वैल्यू लिखने के लिए आगे वाले मान में से तो sine a x plus h आएगा, एक्स की जगह एक्स प्लस एच आएगा, तो ए एक्स और ए एच अलग अलग लिख दिया, plus b as it is, तो आगे वाली में से खुद को सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो sine A minus sine B होता है two cos A plus B by two, तो a x plus b plus a x plus b, two a x plus two b हो गया, बाई टू होगा तो ये कट के आधा ही रह गया, और ये ए एच बाई टू आ गया, into sine A minus B by two, तो ये ए एच बाई टू। तो इसको sine A h by two, इसमें एक्स नहीं है, कांस्टेंट है, इसलिए बाहर आ जाएगा डेल से, तो two sine A h by two तो अपन ने बाहर लिख लिया। फिर अभी इस पर ये फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर एक बार लगाना है, तो इसको वापस अपन साइन में चेंज कर लेते हैं, पाई बाई टू ऐड कर कर कॉस को अपन चेंज कर रहे हैं साइन में, जिससे दोबारा ऑपरेटर बार बार नहीं लगाना पड़े, इसी को वापस काम में ले लेंगे। तो ये इसको साइन में चेंज कर दिया, तो two sine A h by two तो बाहर है, cos a x plus b plus h by two को साइन में चेंज किया तो sine a x plus b plus h by two plus pi by two, तो ये वैल्यू आ गई कॉस की। अब जैसे ऑपरेटर अपन ने साइन पर यहां लगाया था वैसे ही ऑपरेटर दोबारा यहाँ पर फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर इस पर लगाते हैं, तो ये बेसिकली अब a x plus b plus a h by two plus pi by two जो फंक्शन बना हुआ है इस पर इसी तरह से ऑपरेटर लगा रहे हैं, तो two sine a h by two तो है ही। अब ये लगाएं तो ये हो गया आगे वाले मान में से, इसमें लिखेंगे आगे वाले मान में से स्वयं को सब्ट्रैक्ट करेंगे, तो जैसे ही करके यहां सीधा डायरेक्ट करना चाहें तो two cos a x plus b plus a h by two आया था, पाई बाई टू यहाँ ऑलरेडी था, ए एच बाई टू और ऐड होगा क्योंकि इसमें इसमें एक बार जब लगाया था तो ए एच बाई टू बढ़ा था तो ऐड हुआ था, तो अपन a h by two add कर दिया, और बाद में बचा था sine a h by two, तो sine a h by two same thing is repeated here. तो ये हो गया two square sine a h by two into sine a h by two sine square h by two, और इसको जब वापस अपन ने चेंज किया साइन में तो पाई बाई टू ऐड और हो जाएगा, तो sine a x plus b ये ए एच बाई टू तो था ही ट्वाइस, पाई बाई टू भी एक बार और ऐड कर दिया तो ट्वाइस हो गया, तो ये वैल्यू आ गई इस del square sine A x plus B की, ये वैल्यू आ गई। तो इस तरह से क्वेश्चंस अपन ऑपरेटर के जो हैं उनमें आसानी से ये ऑपरेटर लगा लगा के सॉल्व कर सकते हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद आता है, जैसे एक बात नोटिस करने की है कि फॉरवर्ड और बैकवर्ड में क्या इसमें बड़े कंफ्यूजन हो जाता है कई बार, तो ये बहुत अच्छी तरह से अपने को समझ लेना चाहिए, क्योंकि जैसे x plus H पर अपन ने फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर लगाया तो ये f x plus two h में से स्वयं सब्ट्रैक्ट हो गया, और अगर बैकवर्ड की डेफिनेशन देखें तो स्वयं में से पहले वाला मान सब्ट्रैक्ट होता है तो ये बैकवर्ड में भी कहलाता है। तो इसको अपन लिख सकते हैं del f A plus two h x, del f x plus two h. तो अग्रांतर एफ एक्स प्लस एच पश्चांतर f x plus two h के इक्वल ही होता है। तो बहुत सी वैल्यू कंफ्यूज कर जाती है कि ये टेबल एक ही होती है लेकिन वैल्यू को लिखने का तरीका अलग अलग हो जाता है। खैर अभी फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल और बैकवर्ड डिफरेंस टेबल समझेंगे तब आसानी से इसको और ठीक तरह से समझ लेंगे इसे। अब आता है रिलेशन बिटवीन ऑपरेटर्स। ये जो चारों ऑपरेटर अपन ने पढ़े हैं इनके बीच में आपस में क्या संबंध होता है। कुछ संबंध बड़े, रिलेशन बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं जो फॉरवर्ड डिफरेंस निकालने में या बैकवर्ड डिफरेंस निकालने में, तेजी से कैलकुलेट करने में बड़े आसान कर देते हैं क्वेश्चंस को। तो सब समझते हैं। उसमें फर्स्ट रिलेशन है इसमें E equal to I plus del. E समरूप होता है आई प्लस डेल के, संकारकों की बात है इसलिए इसमें अपन ने इक्वल टू का नाम इक्वल टू नहीं कहेंगे, इक्वलेंस टू। तो देखिए इसको प्रूव करते हैं हम। Forward difference table, forward difference operator के लिए एफ एक्स पे लगाएं तो इसकी वैल्यू होती है f x plus h minus f x. इस एफ एक्स प्लस एच को अपन शिफ्ट ऑपरेटर एफ एक्स लिख सकते हैं और ये I F x लिख सकते हैं। तो ये हो गया E minus I F x. तो del f x is equal to is equal to E minus I f x. So the relation between operators is del is equal to E minus I or E equal to I plus del. So this is first relation which is very important for solving questions. So E is equivalent to I plus del. This is the first relation between operators. Similarly, we can solve these relations also. E del equivalent to del E. Similarly, this relation we can prove easily. This is also we can prove. This is E del पश्चांतर वाला equivalent to पश्चांतर E equal to अग्रांतर ये वही बात इस यहाँ पर आ रही है, तो ये अग्रांतर के इक्विवेलेंट होगा, करके देख सकते हैं। और ये अग्रांतर माइनस पश्चांतर अग्रांतर इंटू पश्चांतर के बराबर होता है। जिसमें फिर एक इंपॉर्टेंट रिलेशन आ जाता है, सेवंथ रिलेशन कह दें इसे, वो रिलेशन है ये फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर और डेरिवेटिव में क्या संबंध है, क्या रिलेशन है दोनों में, फॉरवर्ड डिफरेंस ऑपरेटर और derivative d d d by d x वाला, अवकलन वाला। तो इसको प्रूव कर लेते हैं। E F x shift operator अगर अपन एफ एक्स पे लगाएं तो इसका एक्सपांशन करें तो f x plus h f dash x plus h square बटे फैक्टोरियल दो एफ डबल डैश एक्स, क्योंकि ई एफ एक्स क्या होगा, एफ एक्स प्लस एच होगा, और एफ एक्स प्लस एच का टेलर सीरीज से एक्सपांशन कर दिया तो ये आ गया one plus h d plus h square by factorial two d square and so on into f x. तो ये एक्सपांशन हुआ ई की पावर एच डी का इंटू एफ एक्स। तो relation between operator is E is equal to E raise to the power H D and E is also equal to I plus del. So here I plus del is equal to E raised to the power SD. So this is the relation between difference operator and derivative. Now we come to the difference table. ये क्वेश्चंस में जितने भी क्वेश्चंस होंगे अपने अंतर्वेशन के या आगे न्यूमेरिकल डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन और जो इक्वेशंस हैं उनके सॉल्यूशन में ये अपने को टेबल बनानी पड़ेंगी, फॉरवर्ड डिफरेंस टेबल और बैकवर्ड डिफरेंस टेबल। इनको समझ लेंगे तो फिर आसानी से जो फॉरवर्ड और बैकवर्ड में थोड़ा कंफ्यूजन रहता है डिफरेंसेस में, वो भी क्लियर हो जाएगा।